Students good morning Class 5th Hindi 2nd व्याकरण सिक्सटीन चैप्टर फर्स्ट लेक्चर। बेटा ये विलोम शब्द है, तो भाषा के कुछ शब्द एक दूसरे का विपरीत या उल्टा अर्थ देते हैं, ऐसे शब्द को हम विपरीतार्थक या विलोम शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? विलोम शब्द। जैसे दिन का विलोम रात होता है, इसी प्रकार कुछ विलोम शब्द दिए गए हैं, चलिए पढ़ते हैं। जैसे बेटा जड़, जड़ क्या होता है? जो कोई हरकत नहीं करता, जड़ का विलोम चेतन। शत्रु दुश्मन, शत्रु का विलोम मित्र। ज्ञात, ज्ञात क्या होता है? जो हमें जानकारी होती है, ज्ञात का विलोम बेटा होता है अज्ञात, जिसके बारे में हमें कुछ पता नहीं है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं बेटा? अज्ञात कहते हैं। अब प्रकाश, प्रकाश जहाँ रोशनी होती है उसको क्या कहते हैं? प्रकाश। तो प्रकाश का उल्टा क्या हो जाएगा? अंधेरा, अंधकार। आदर, किसी का सम्मान करना, तो उसको बेटा हम उसका उल्टा क्या हो जाएगा? निरादर, किसी का अपमान करना। गुण, किसी की अच्छाइयाँ, तो उसको हम क्या कहते हैं? गुण। तो गुण का विलोम बेटा अवगुण हो जाएगा। धर्म का अधर्म, जो अधर्मी हो, अपना पराया। स्वर्ग नरक। संतोष, जिसके मन में संतोष हो तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा बेटा? असंतोष। हमने आ लगा दिया तो क्या हो गया? विपरीतार्थक शब्द बन गया। चल अचल। यश अपयश। यश क्या होता है? किसी की प्रसिद्धि, ख्याति, तो उसको क्या कहते हैं बेटा? यश। यश का उल्टा अपयश। इसी प्रकार हर्ष, हर्ष क्या होता है? खुशी, खुशी का शोक। उपहार, उपकार, उपकार का उल्टा क्या होगा? अपकार। किसी के ऊपर दया करना या किसी का भलाई करना, किसी की, वो क्या होता है? उपकार करना, एहसान करना, तो अपकार। आधुनिक, जो आज का हो, प्राचीन पुराना, ठीक है। ओझल, ओझल आंखों से ओझल हो जाना, दूर हो जाना, प्रकट। साक्षर निरक्षर, पढ़ा लिखा और निरक्षर, जिसको ज्ञान ना हो। बालिक नाबालिग। आकर्षण विकर्षण। संभव, कोई चीज संभव, संभव का होगा बेटा असंभव। सज्जन अच्छा व्यक्ति, दुर्जन दुष्ट। धूप का छांव। ज्ञानी, जिसको बहुत ज्ञान हो, उसका विपरीत क्या होगा बेटा? ज्ञानी। पास दूर, ठीक है। इसी प्रकार ये है। आय, आय का मतलब क्या होता है बेटा? आय यानी कि आमदनी।
आय, इनकम जिसको कहते हो आप ना, आप समझ रहे हो, उसका व्यय मतलब खर्च। ऊंच का नीच, आस्तिक जो भगवान में विश्वास रखता हो उसको बेटा कहते हैं आस्तिक। और जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता उसको हम क्या कहते हैं? नास्तिक। ठीक है, ये क्या हो गया? विपरीतार्थक शब्द इसका हो गया। मूक, जो मूक किसको कहते हैं? जो बोलना नहीं जानता। और वाचाल कहते हैं जो बहुत अधिक बोलता हो। प्रेम का घृणा, नफरत। प्रातः का विलोम सायं। नाश निर्माण, नाश नष्ट कर देना तो निर्माण। ठीक है, स्वामी सेवक, भला बुरा। धनी का उल्टा होगा बेटा निर्धन, जिसके पास बहुत धन हो उसको हम क्या कहते हैं? धनी। और निर्धन जो गरीब हो उसको हम क्या कहते हैं? निर्धन, गरीब। लोक परलोक, लोक क्या होता है? पूरा संसार। परलोक, परलोक भगवान का घर, ठीक है, परलोक दूसरा लोक, परमेश दूसरा लोक। दूर का पास, अमृत विष, निर्भय। निर्भय कहते हैं बेटा जिसको कोई डर ना हो, कहते हैं ना वो निर्भय है, तो निर्भय का क्या होगा? भयभीत। ठीक है, विपरीतार्थक। साकार का निराकार, साकार जो सामने हो दिखाई देता हो, और निराकार जिसका कोई आकार ना हो। सहारा बेसहारा, जिसका कोई सहारा ना हो। सम विषम, चतुर चालाक का मूर्ख, दल निर्दल, स्वच्छ का उल्टा दूषित, साफ सुथरा और दूषित मीन्स गंदा। अनुज कहते हैं छोटे को और अग्रज कहते हैं किसको? अग्रज कहते हैं बेटा बड़े को। एकता अनेकता, कोमल कठोर, सुगंध दुर्गंध। अब आपका बेटा ये लेक्चर फिनिश हुआ। आप लोग अपना होमवर्क नोट कीजिए।
ये बेटा आपको बुक में फिल करना है। मूर्ख लोगों के लिए ज्ञानी व्यक्तियों का महत्व नहीं होता। इसमें अग्रज फिल कीजिए, इसमें निर्भय फिल कीजिए और यहाँ पर सम, अचल, दुर्जन और ये रंगीन शब्दों के प्रयोग में उनके अर्थ का अनर्थ कर दिया है। इनके विलोम लिखकर आपको ये वाक्य दोबारा लिखना है। जैसे दूषित भोजन स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है तो शुद्ध भोजन स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। प्रभु की पूजा करना नास्तिकता है तो प्रभु की पूजा करना आस्तिकता है। इसमें बेटा गलत लिखा हुआ है, आपको सही शुद्ध करके लिखना है। सोहन को उसकी मूर्खता का पुरस्कार दिया गया तो सोहन को उसकी चतुराई, मूर्ख का विलोम क्या होगा? चतुराई। ये आपको विलोम में ही लिखना है। हमारे देश की एकता में अनेकता, इसमें लिखा ना एकता में अनेकता, तो गलत लिखा हुआ है, तो अनेकता में एकता। इसी प्रकार हमें अपने बड़ों का आदर करना चाहिए। ये वाक्य आप लोग चाहो तो अपने शब्दों में भी लिख सकते हो बनाकर, ठीक है। अब ये आपको बुक में ही फिल करना है। अगला लेक्चर कल पढ़िएगा। Thank you class.